नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले सभी अपने फैमिली मेंबर्स को हैप्पी न्यू ईयर, नौ वर्ष मंगलमय हो। तो आज हम बनाएँगे आलू और मटर की सब्ज़ी, जो कि हर को पसंद आती है और अभी ठंड में बहुत अच्छे मटर भी आ रहे हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे गैस ऑन और कढ़ाई में डालेंगे सरसों का तेल, पाँच से छः बड़ा चम्मच। और सबसे पहले यहाँ चार आलू है जिसे छील के कट करके इसे हमें फ्राई करना है। तो आलू को हम तेल में सबसे पहले फ्राई कर लेंगे। कम से कम सिक्सटी परसेंट तक कुक हो जाना चाहिए। इस पर एक अच्छा सा कोट हो जाना चाहिए। तो उसके बाद इसे हम दूसरे प्लेट में निकाल लेंगे। तो आलू को फ्राई कर लेने के बाद इसमें हम इसका मसाला तैयार करेंगे। इसमें थोड़ा सा आधा छोटा चम्मच जीरा, दो तीन तेज़पत्ता, एक सूखी लाल मिर्च और थोड़ा सा लौंग और छोटी इलायची डाल देंगे, एक एक दो दो। और इसके पकने के बाद हम डालेंगे प्याज। तो ये बारीक चॉप किया हुआ चार प्याज है मीडियम साइज़ का। इसे चॉप करके पहले प्याज को एक अच्छा सा कलर बदलने, गुलाबी होने तक इसे हमें भूनना है। तो देखिए प्याज का कलर थोड़ा चेंज हो गया है। तो अब इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच लहसुन, अदरक और लाल मिर्च पिसा हुआ है, ये पेस्ट है। तो इसे डाल करके हम साथ में आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, दो चम्मच हम डालेंगे धनिया और जीरा का पाउडर। इसे डाल करके साथ में लाल मिर्च डालेंगे। ये है कश्मीरी लाल मिर्च। और डाल करके इसे हमें भूनना है इस मसाले को। मीडियम फ्लेम में हम इस मसाले को भूनेंगे। तो दो मिनट भूनने के बाद गैस के फ्लेम को हम थोड़ा सा और लो कर देंगे। और मसाले में देखिए हमारा मसाला जो है वो भून चुका है लगभग। तो अब इसमें हम डालेंगे एक टमाटर डाल देंगे कट करके। और टमाटर के साथ जाएगा नमक। ये पूरे सब्ज़ी का नमक है ये, एक बड़ा चम्मच या आप स्वाद अनुसार नमक डाल सकते हैं। और अब हम इस टमाटर के साथ इस मसाले को थोड़ा देर और भून लेंगे।
तो अब इसमें देखिए तेल भी बाहर दिखने लगा है। मसाला हमारा ऑलमोस्ट डन हो चुका है। किसी भी सब्ज़ी में मसाला का अच्छी तरह से भुनना बहुत ज़रूरी है। तो अब हम डाल देंगे ये हमारा ताज़ा मटर है। एक कप से थोड़ा सा ज़्यादा है ये। तो इसे भी डाल के मसाला के साथ ही इसे भी एक मिनट भून लेंगे मटर को भी। आलू हमारा फ्राई है ही। अब इसके साथ हमारा जो है मटर, जिसे हम लोग छीमी बोलते हैं। छीमी मटर, ताज़े मटर को बोला जाता है। तो इस तरह से ये हमारा जो मसाला है, सब्ज़ी भून चुका है। तो अब इसमें हमें डालना है क्या पानी। तो अब हम इसमें आलू डाल देंगे फ्राई किया हुआ और इसे भी साथ में अच्छी तरह मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे। और डालेंगे हम इसमें पानी। तो दो कप पानी इसमें डाल देंगे क्योंकि हमारा आलू भी पकना है और हमारा छीमी भी। तो पकने के लिए पानी रहेगा तभी अच्छी तरह से ये पक पाएगा। और इसके बाद क्या करना है, हमें थोड़ा गरम मसाला डाल देंगे। ये घर का ही गरम मसाला है। तो एक छोटा चम्मच गरम मसाला और फ्रेश हरा धनिया डाल देंगे। इसके बाद इसे ढक करके हम बिल्कुल लो फ्लेम में सात से आठ मिनट तक पका लेंगे। तो ये हमारा देखिए सब्ज़ी आठ मिनट के बाद ये पूरा पानी जो है वो सूख कर गया है और हमारी सब्ज़ी जो लटपट सब्ज़ी है ना वो तैयार हो चुकी है। तब आलू चेक कर लेते हैं हमारा आलू कैसा है। तो आलू डन हो चुका है। तो ये जो सब्ज़ी है हमारी बन करके तैयार है। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्ज़ी चाहिए तो थोड़ा सा और गर्म पानी डाल दीजिए, आपकी सब्ज़ी तैयार हो जाएगी। गैस को कर देंगे बंद और निकालेंगे अपने बर्तन में। तो इस तरह से ये हमारा आलू और छीमी की सब्ज़ी जो है वो बन के तैयार है। कैसा लगा आपको? लाइक करें, शेयर करें।